नमस्ते। नीत्शे की सबसे प्रसिद्ध किताब है Thus Spoke Zarathustra, यानी जरथुस्त्र ने कहा था। इस किताब में नीत्शे ने फारस के प्राचीन ऋषि जरथुस्त्र को अपना मुख्य चरित्र बनाया है। जरथुस्त्र बरसों तक एक पहाड़ की चोटी पर साधना और तपस्या करते हैं और जीवन का अर्थ खोजते हैं। तब वो पहाड़ से नीचे उतर कर आते हैं और लोगों को अपनी साधना के बारे में बताने की कोशिश करते हैं। वो कहते हैं कि मैंने जीवन और उसके अर्थ के बारे में ये ये चीज़ें जान ली हैं, ज़रा सुनिए आप लोग। लेकिन सब के सब लोग अपने कामों में मगन रहते हैं, कोई उनकी तरफ ध्यान नहीं देता। तब जरथुस्त्र को लगता है कि ये सारे लोग मैदान में घास चरने वाली गाय, भैंस, बकरियों जैसे हैं। इनके भीतर स्वतंत्र मनुष्य की चेतना नहीं है। ये सभी लोग हर्ड मेंटालिटी यानी झुंड की मानसिकता से प्रभावित भेड़ चाल करने वाले लोग हैं। लोगों का ये व्यवहार देखकर जरथुस्त्र और अधिक चिंतन करते हैं कि आखिर मनुष्य कैसे स्वतंत्र हो सकता है और उसका वैयक्तिक विकास यानी इंडिविजुअल ग्रोथ कैसे हो सकती है। तब जरथुस्त्र के माध्यम से नीत्शे कहते हैं कि मनुष्य का विकास तीन चरणों में होता है। पहले वो एक ऊंट बनता है, फिर शेर बनता है और उसके बाद बच्चा बनता है। ऊंट, शेर, बच्चा। क्या है नीत्शे की इस थ्योरी का मतलब? आज के लेक्चर में हम यही जानने का प्रयास करेंगे। ऊंट बहुत सीधा और मेहनती जानवर होता है। जितना भी वजन लाद दो उठाता है, जल्दी गुस्सा नहीं करता, आप उससे जो करवाना चाहें कर देता है। नीत्शे कहते हैं कि हम सब जन्मजात ऊंट हैं और हम में से ज़्यादातर लोग मरते दम तक ऊंट बने रहते हैं। हम अपने आसपास के लोगों की, अपने परिवार की, अपने समाज की हर जायज़ नाजायज़ बात मानते हैं और बदले में न कोई सवाल करते हैं न कोई शिकायत। हम अपनी पीठ पर बहुत सारा बोझ लेकर चलते हैं, जिम्मेदारियों का बोझ, अच्छे और बुरे का बोझ, रीति रिवाज और परंपराओं का बोझ। जब हम छोटे होते हैं तभी से हमें बताया जाता है कि ये करना सही है और ये करना गलत।
हमारे जीवन में कई चरित्र होते हैं, माता पिता, भाई बहन, टीचर, सहपाठी, यार दोस्त, समाज के लोग। ये सब हमारे मालिकों जैसा व्यवहार करते हैं और अपनी उम्मीदें, अपने सपने, अपने नियम, अपनी बातें, अपना ज्ञान हमारे ऊपर लाद देते हैं। हमें लगता है कि इन सारी बातों को अपने ऊपर कैरी करना हमारा परम कर्तव्य है, वरना हमें अच्छा नहीं माना जाएगा। तो हम ये सारा वज़न उठाने लगते हैं और अपना जीवन इसी तरह जीते रहते हैं। जीवन जीना है तो वज़न तो उठाना ही पड़ेगा, जीवन का वज़न उठाना ही पड़ेगा। लेकिन क्या जीवन सिर्फ यही सब करने में निकल जाएगा? क्या हमारे जीवन का यही मकसद है? क्या हमारे जीवन का यही मतलब है? हमें से ज़्यादातर लोग इन सवालों पर ध्यान भी नहीं देते। वे ऊँट की तरह मजदूरी, यानी ज़िंदगी की मजदूरी किए जाते हैं, किए जाते हैं और अपने जीवन को बदलने के बारे में ज़रा भी नहीं सोचते। उनकी चिंता बस इतनी होती है कि मजदूरी के बदले दाम अच्छे मिलते रहें। लेकिन कुछ लोग, बेहद कम लोग ऐसे होते हैं जो सोचते हैं कि दूसरों द्वारा डाले गए इस बोझ को हटा देना है, दूसरों द्वारा दिए गए ज्ञान को गधे की तरह, ऊंट की तरह ढोते रहने की बजाय वे लोग अपना खुद का ज्ञान प्राप्त करना चाहते हैं। तब ऐसे लोग एक एग्जिस्टेंशियल क्राइसिस में चले जाते हैं, यानी एक ऐसा रेगिस्तान जिसमें बस उन्हें अपने होने का अफसोस होता है, अवसाद होता है और जल्दी कोई रास्ता नहीं सूझता। वे बाकी दुनिया से दूर होने लगते हैं, अलग होने लगते हैं और सोचते सोचते तब उन्हें एक नया रास्ता मिलता है, बगावत का रास्ता। तब ऊंट सोचता है कि जिन बातों को, जिन शर्तों को मुझ पे लादा गया, नैतिकता के जो नियम मेरे लिए बनाए गए, वे सब के सब दरअसल बेमानी हैं। उन सारे नियमों को दरअसल खारिज कर देना चाहिए और अपने लिए एक नया रास्ता बनाना चाहिए। दूसरों के ज्ञान को बोझ की तरह उठाने की बजाय अपना ज्ञान खुद प्राप्त करना चाहिए। तब वो ऊंट, बेचारा निरीह लाचार ऊंट, एक शेर बनने की शुरुआत करता है।
नीत्शे का दूसरा चरण है शेर। शेर का अर्थ है साहस, आत्मविश्वास, अपने निर्णय खुद लेने की क्षमता, दृढ़ता, शक्ति। शेर यानी अपनी जिंदगी का नियंत्रण अपने हाथों में लेना। नीत्शे कहते हैं, व्यक्तित्व के दूसरे चरण में पहुंचकर मनुष्य जब शेर बनता है तब दरअसल वो आज़ाद होना चाहता है, अपना मालिक खुद बनना चाहता है। लेकिन शेर बनना इतना आसान तो नहीं है। आपने मन में सोच लिया कि आप शेर बन चुके हैं, लेकिन लड़ना भी तो शेर जैसे पड़ेगा ना। शेर बनना यानी बहुत सारे खतरे उठाना। नीत्शे कहते हैं, जिस रेगिस्तान में आप ऊंट थे उसी रेगिस्तान में आप शेर बन गए हैं। तो ध्यान दीजिए, वहाँ एक ड्रैगन पहले से रहता है और शेर को उस ड्रैगन से लड़ना होगा, उससे जीतना होगा। जीत गए तो गेम के अगले चरण में पहुंचेंगे, वरना हार जाएंगे, ख़त्म हो जाएंगे, ड्रैगन के हाथों अपमानित हो जाएंगे। ये ड्रैगन कौन है? जब आप ऊंट बने रहते हैं तब आपसे कहा जाता है ये करो, वो करो, ऐसे करो, वैसे करो। ये जो आदेश है, ये जो निर्देश है, यही ड्रैगन है। सामाजिक नियम और सामाजिक बंधन ही ड्रैगन है। जो कोई आपके जीवन को बाहर से कंट्रोल करना चाहता है वो आपके जीवन का ड्रैगन है। हर एक के जीवन में ड्रैगन अलग होता है। आपको अपने ड्रैगन को जानना होगा, पहचानना होगा, फिर उससे लड़ना होगा। जब तक आप ऊंट बने रहते हैं इस ड्रैगन से नहीं लड़ सकते। शेर बनने के बाद सबसे ज़्यादा इसी ड्रैगन से लड़ना पड़ता है। जब आप ना कहना सीखते हैं, जब आपसे कहा जाता है कि आपको इंजीनियर बनना है और आप कहते हैं नहीं, मैं आर्टिस्ट बनना चाहता हूँ, यानी जब आपने ना कहना सीख लिया उस समय आप शेर बनने लगते हैं। इस ना को नीत्शे ने क्या कहा है? नीत्शे ने इसे कहा है एक पवित्र इनकार, यानी द सैक्रेड नो। यानी कोई आपको बाहर से नियंत्रित कर रहा है तो आप उसे उसके सामने ना कह सकें। आपका परिवार, समाज, दोस्त, वातावरण, सोशल मीडिया, ये सब मिल के आपको अपने हिसाब से नियंत्रित करना चाहते हैं और आप शेर की तरह गुर्राते हुए इन सब के सामने खड़े होते हैं और कहते हैं कि नहीं, मैं आपके हिसाब से नहीं, अपने हिसाब से जीऊँगा। मैं आपके हिसाब से नहीं, अपने हिसाब से अपनी बातें बोलूँगा। जब आप शेर बनते हैं तो कोई काम आप इसलिए करते हैं क्योंकि वो काम आपको पसंद है, इसलिए नहीं करते कि बाकी लोग आपको करने के लिए दबाव डाल रहे हैं। और अगर वैसा करते हैं तो फिर आप बागी बनने लगते हैं, ना कहना शुरू करते हैं। आप इतना ना कहने लगते हैं कि हर चीज़ को निगेटिव तरीके से देखने लगते हैं। ये भी एक डर होता है। आप धीरे-धीरे नकारवादी होने लगते हैं। तो अब क्या होगा? हर चीज़ को ना कह के आप जीवन कैसे जी सकते हैं? तब आपको और ग्रो करना होता है। आप और ग्रो करते हैं, आप अचीव करना शुरू करते हैं। अचीव करने के बाद खुश होना शुरू करते हैं। ड्रैगन को हराए बिना लायन खुश कैसे हो सकता है? यानी आप ड्रैगन को हरा देते हैं और उसके बाद आप एक बच्चे जैसा बनना शुरू हो जाते हैं। नीत्शे ने तीसरे चरण का नाम रखा है बच्चा, यानी चाइल्ड। अब उन्होंने इसका नाम बच्चा क्यों रखा? ग्रो होने के बाद इंसान बच्चा कैसे बन सकता है? नीत्शे कहते हैं क्योंकि बच्चा मासूम होता है, वो चीज़ों को भुला देता है, वो एक नई शुरुआत करता है और एक पवित्र हाँ कहता है, अ सेक्रेड यस। ध्यान दीजिए, शेर एक पवित्र इनकार करता है, लेकिन बच्चा एक पवित्र स्वीकार करता है। ऊंट अपनी पीठ पे वजन लाद कर चलता है, फिर वजन को उतार कर सामाजिक बंधनों से लड़ता है तो शेर बन जाता है, और फिर अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने के बाद वो एक बच्चा बन जाता है और एक नई शुरुआत करता है। जिन्होंने उसका साथ दिया उनकी बातों को वो हाँ कहता है, और जिन्होंने उसका विरोध किया था उन्हें माफ़ करते हुए भुला देता है, और नई शुरुआत करने के बाद अपने लिए नए नियम बनाता है, नैतिकता की अपनी एक नई परिभाषा गढ़ता है। वो अपनी पीठ पर किसी तरह का बैगेज लाद कर नहीं चलता, न तो इमोशनल बैगेज, न ही किसी और के निर्देशों, आदेशों या ज्ञान का बैगेज। इस बच्चे से कोई ये नहीं कह सकता कि तुम्हें ये करना चाहिए या वो करना चाहिए या ऐसा करना चाहिए या वैसा करना चाहिए। कोई इस बच्चे को ये नहीं बता सकता। इसके उलट इस बच्चे के पास ऑलरेडी एक लिस्ट होती है कि मुझे ये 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 करना है, इन लोगों से मिलना है, इन लोगों को क्षमा करके भूल जाना है। ये ना सिर्फ नाम के लिए बच्चा है, वरना असल में तो ये बच्चा Superman है, महामानव है, बहुत शक्तिशाली है।
इस बच्चे में ये शक्ति आखिर कहाँ से आई? अगर ये ऊंट की तरह सिर झुकाकर वजन उठाता रहता तो बाकी लोगों की तरह जीवन भर मजदूरी करता रहता। लेकिन ऊंट ने रिस्क उठाया, उसने अपने कंफर्ट जोन को तोड़ दिया, बगावत कर दी, जिससे वो शेर बन गया। उसने सामाजिक बंधनों के ड्रैगन को हराया और जो खुद करना चाहता था उस काम में अपने लिए उसने कामयाबी हासिल की। और फिर एक दिन बिल्कुल बच्चे की तरह अपने जीवन की नई शुरुआत की, एक सुखद शुरुआत। ये बच्चा बनना ही हमारे जीवन का लक्ष्य होता है। यही है हमारे जीवन का सबसे शक्तिशाली चरण, इस बच्चे की तरह खुश होना। और यही खुशी नीत्शे की निगाह में सबसे बड़ी खुशी है, सबसे बड़ी शक्ति है। यही है नीत्शे की निगाह में शक्ति का विकास। कुछ इस तरह बनता है नीत्शे का सुपरमैन। इन सब के अलावा और क्या खासियत होती है नीत्शे के इस सुपरमैन यानी महामानव में, ये मैं आने वाले लेक्चर्स में बताऊंगा। लेकिन उससे पहले आप ये सोचिए कि आप अपने जीवन के किस चरण में हैं। ऊंट हैं, शेर हैं, या फिर नई शुरुआत कर चुके इस बच्चे की तरह हैं। सोचिएगा। जल्द मिलेंगे। नमस्ते।